वादिय कश्वीर के गंडबल भटवारा इलाके से एक बहुत ही दर्दनाग खबर सामने आ रही है स्रिनगर के दर्याई जेलम के उपर गंडबल और भटवारा के इलाके में एक कश्टी जो दर्याई जेलम में पलट गई इस कश्टी के पलटने से कुछ मासूं बच्चों की जान चली गई यह बहुत ही अपसोसनाक यह सारा वाके हुआ है दिल दहला देने वाला एक दर्दनाग दिलदोस वाक्य यह हादसा गंडबल भटवारा में पेश आया है जिसमें हमारे कुछ मासूं बच्चों की जान चली गई वो मासूं बच्चे उनके जो घंजबा खानदान के साथ में इस मुश्किल घड़ी में इस दुख की घड़ी में अपनी पूरी हमदर्दी का इज़ार करता हूं मैं जमू कश्मीर के मौतरम लेटिनिन गवर्नर मनोज सिना साहब से घुजारिश करता हूं कि इस किस्म के वाक्या जो है उनको रोकने के लिए हर प्रकार के कदम हर पहल हमें करनी है जैसी कि हमें जानकारी मिली है गंड़ बल बटवारा में जो की एक पुल वहां उसकी बड़े देरी ना मांग है पिछले पचास साथ साल से वहां के लोग गंड़ बल बटवारा के उस दरियाई जेलम की उपर पुल की मांग कर रहे है और पुल ना होने की वज़ा से मजबूरन लोगों को कश्टी में सावार होकर वहां से गुजरना पड़ता है और आज बहुत ही दर्दना दिल दहला देने वाली ये खबर आई कि जब कश्टी पलट गई और कुछ मासुम बच्चे इस हाथ से का शिकार हो गए उनकी जान चली गई गंजदा खानदान के साथ इस मुश्किल घड़ी में इस दुख और तकलीफ की घड़ी में मैं अपनी हमदर्दी का इजहार करता हूं और जो भी इन गंजदा खानदान को इस मुश्किल की घड़ी में हम उनके साथ हैं मैं आउनरेबल लेटिनेंग गवरनर श्रीमान मनुद शिना सहाब से गुजारिश करता हूँ कि इन गमजदा खानदान जिनूने अपने लखते जिगर इस किष्टी के हाथ से में गंडबल बटवारा जो स्रेनगर में हैं वहाँ अपने लखते जिगर खोए हैं उन गमजदा खानदानों की हर किसम से मदद की जाए और जल्द से जल्द जो इंतजामिया के सीनियर आफीसर्स हैं वहाँ का दोरा करके जो वहाँ के लोगों की डिमांड हैं जिसके लिए वो पिछले पचास साथ साल से लगातार एक पुल को बनाने की मांग कर रहे हैं और यकीने बनना चाहिए और इस किसम के हाथ से दुबारा ना हो इस ओर हमें ध्यान देना चाहिए मैं एक बार फिर उन तमाम गमजदा खानदानों के इस दुख में पूरी तरीके से शरीक होते हुए उनके साथ अपनी हमदर्दी का इज़ार करता हूँ यह बहुत ही तकलीफ देने वाला यह दिल दहला देने वाला दिल दोस यह हाथ सा पेश आया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे मौतरम लेटिनिन गवर्नर स्वी मनोज सीना साहब इस एरिये में गंडबल बटवारा में हर किसम की जो इन मुतासर खानदानों जिनों ने अपने बच्चों को खोया हैं उनकी हर प्रकार की मदद करेंगे और जल्द से जल्द उस एरिये में पुल्क की कंस्ट्रक्शन हो ब्रिज को तानीर किया जाए जो की बेहत लाजनी है मैं यही तवक्व लेटिनिन गवर्नर साहब से करता हूँ